अभ्यास एक सौ उनचास, स्पीड 120 वर्ड्स पर मिनट, स्टार्ट। महोदय, मैं खासकर के इस बात की ओर गृह मंत्री जी का ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूँ कि पुलिस के अत्याचार दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं। यह बिहार शरीफ का ही मामला नहीं है, बिहार में हुआ है। पटना में जो पुलिस का अत्याचार हुआ है उसमें हकीकत अभी सामने आई है कि हॉस्टल में से एक लड़के को नीचे फेंक दिया और उसकी मौत हो गई। बदमाशों को गिरफ्तार करो, यह तो समझ में आता है, लेकिन उसको गिरफ्तार करने के बाद गोली से उड़ा दो, इसका कोई भी समर्थन नहीं कर सकता। पैरा। श्रीमन, आंध्र प्रदेश में पुलिस के द्वारा जो गोली आदिवासियों पर चली उसमें कई लोग मारे गए और कई घायल हुए। मैं उन हालात की तरफ आपके जरिए और इस सदन के जरिए सरकार का ध्यान दिलाना चाहता हूँ। आदिवासियों पर जुल्म न सिर्फ उस तारीख से बल्कि कई सालों से एक संगठित तरीके से हो रहे हैं और पहले से जो आदिवासी उन इलाकों में बसे हुए हैं वे न सिर्फ गरीब हैं वरन वहां कई वर्षों से रहते आए हैं। कई जमाने से वे वहां पर काश्त करते आए हैं। कुछ समय बाद यह हुआ कि जो गैर आदिवासी हैं वे उनको तंग करने लगे और उनकी जमीनों को छीनने लगे। इस पर आदिवासियों ने इस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाई और इसके बाद उनकी रक्षा करने के लिए एक कानून भी सरकार ने बनाया। इस कानून के तहत आदिवासियों की जमीनों को किसी भी हालत में गैर आदिवासियों को नहीं बेचा जा सकता है। इस कानून को अमल में लाने के लिए एक अधिनियम बनाया गया, लेकिन उसको कभी लागू नहीं किया गया, जिसके कारण उनके अधिकारों की रक्षा नहीं हो सकी। नतीजा यह हुआ कि आज भी ऐसे हजारों केसेस अदालतों में पड़े हुए हैं। इससे निपटने के लिए उन्होंने अपना एक संगठन बनाया और उनकी रक्षा के लिए जो कानून बना हुआ था उसको लागू करवाने पर जोर दिया और उनसे जो जमीनें छीनी गई थी उनको वापस लेने के लिए संघर्ष छेड़ा।
इसके लिए उन्होंने एक आम सभा की, लेकिन गैर आदिवासी लोगों ने पुलिस की मदद से उनकी जमीनों पर कब्जा कर लिया। जिस समय यह कब्जा किया गया, उस समय आदिवासी लोग आम सभा में गए हुए थे। जब वे वापस लौटे तो उनको बेरहमी से पुलिस ने पीटना शुरू कर दिया। वहां पर धारा 144 लगाई, जिसके बारे में उनको पता भी नहीं था। जब वे हटने के लिए तैयार नहीं हुए तो उन पर गोलियां चलाई। सरकारी आंकड़ों के अनुसार उनमें से 25 लोग मारे गए और करीब 200 घायल हुए। इस गोलीकांड में 14 औरतों और 6 बच्चों की भी जानें गई हैं। यह बहुत ही अफसोसनाक घटना है, जिसकी कड़े शब्दों में निंदा की जानी चाहिए। आज तक उनके घर वालों को पता भी नहीं है कि जो लोग गोलीकांड में मारे गए उनको कहां जलाया गया। उनकी लाशें उनके घर वालों या रिश्तेदारों को भी नहीं दी गई। मैं चाहता हूं कि आदिवासियों के जो अधिकार हैं उनकी रक्षा की जाए और उनके लिए जो कानून सरकार ने बनाए हैं उनका पालन किया जाए। उनकी जो भी जमीनें छीनी गई हैं उनको वापस लौटाया जाए। उन जमीनों पर उन्हें बसाया जाए जो कि गैर आदिवासी लोगों के कब्जे में चली गई हैं। इसलिए मेरा सरकार से निवेदन है कि वह राज्य सरकार को हिदायत दे कि वह आदिवासियों की सुरक्षा करे। स्टॉप।